नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल stock education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं आपके लिए Stock Market से डेली अपडेट्स लाता हूँ, सो प्लीज़ सब्सक्राइब this channel. दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको।
आज की जो हमारी स्टॉक है वो है रतन इंडिया पावर लिमिटेड। अगर इस कंपनी की बात करें तो यह कंपनी जिस हिसाब से ग्रो कर रहा था, लेकिन उसके बाद जिस हिसाब से इसमें कंटिन्यू गिरावट देखने को मिला, तो ये शेयर और कितना ज़्यादा करेक्ट होगा, क्या अभी और भी काफ़ी ज़्यादा ये शेयर करेक्ट होने वाला है, क्या ये शेयर फिर से पाँच रुपये के लेवल के पास जाएगा? देख लेते हैं क्या डिटेल बनता है, क्योंकि इसका जो लेवल था वो चार रुपये का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और ये शेयर उसी लेवल को तोड़कर बाउंस बैक दिखाया था और ये काफ़ी ऊपर तक निकल आया था। तो देख लेते हैं क्या डिटेल बनता है। अगर आज के क्लोजिंग की बात करें तो आप देखेंगे सात रुपये साठ पैसे पे इसमें आज क्लोज होता हुआ दिखा है, जबकि अगर यही आज के हाई की बात करते हैं तो आठ रुपये का हाई बनाया था इस कंपनी ने। अगर वहीं सेलिंग की आप देखेंगे जो क्वांटिटी पड़ी हुई है उसमें आप देखेंगे तो आपको पंद्रह लाख इक्कीस हज़ार की क्वांटिटी देखने को मिलेगा। तो देख लेते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों, कंपनी के अगर चार्ट की बात करें तो आप देखेंगे ये अपने सपोर्ट लेवल के पास ही जस्ट खड़ा हुआ है, यानी कि उसी लेवल पे ये अगेन बाउंस बैक किया था। कंपनी एक दिन दो दिन थोड़ा ऊपर गया, लेकिन फिर से इसमें लोअर सर्किट लगना स्टार्ट हो चुका है। तो ऐसे में इसका अगला सपोर्ट लेवल क्या हो सकता है, क्योंकि अगर ये यहाँ पे सपोर्ट नहीं लेता, यहाँ से नीचे आता है तो फिर क्या किया जा सकता है इस शेयर में। दोस्तों, अगर ये शेयर यहाँ से नीचे आता है तो अगला जो सपोर्ट लेवल है सात रुपये का काफ़ी बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो मेरे ख्याल से इस पर आपको अपना स्टॉप लॉस लगाकर एक्टिव रहना चाहिए, यानी कि तुरंत तैयार रहना चाहिए। अगर इसके नीचे निकलता है और आपको बेचने का मौका मिलता है तो आप तुरंत बेचकर निकल सकते हैं, अदरवाइज लोअर सर्किट लगता है तो फिर आपको निकलने का मौका नहीं मिलेगा। लेकिन क्या ये शेयर का लास्ट ये सपोर्ट लेवल है, इसके बाद पाँच रुपए का लेवल है? बिल्कुल भी नहीं दोस्तों, पहले भी आपको सपोर्ट लेवल देखने को मिलेगा जो कि छह रुपये अस्सी पैसे का अगला सपोर्ट लेवल बनता है इस शेयर का। हालांकि जब ये करेक्ट होगा यानी कि और ज़्यादा नीचे आएगा, ये लेवल तो उनके लिए है, लेकिन अगर ये यहाँ से बाउंस बैक करता है अगेन, यानी कि इस लेवल पे ऑलरेडी एक बार ये शेयर बाउंस बैक कर चुका है, तो अगेन अगर फिर से बाउंस बैक करता है तो जो इसका टारगेट होगा वो आपको नौ रुपये पचास पैसे तक का देखने को मिल जाएगा। अगर ये लेवल टूटता है तो फिर दस रुपये का अगला टारगेट आसानी से बनता हुआ दिख जाएगा। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप इस शेयर में बने हैं तो मेरे ख्याल से आगे भी आपको बने रहना चाहिए, क्योंकि अगर अभी तक आपने वेट किया है, तो अभी तक आपने वेट करके रिस्क लिया है, तो मेरे ख्याल से उस रिस्क का अब रिवार्ड मिलने का चांस आपको मिल जाएगा। तो मेरे ख्याल से आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। जैसे ये कंपनी बाउंस बैक करता है और नौ रुपये साढ़े नौ रुपये के आसपास जाता है तो फिर आप चाहे तो उसमें सेलिंग का अपना सोच सकते हैं, प्रॉफिट बुकिंग का सोच सकते हैं। अदरवाइज होल्ड करके इसका जो अगला टारगेट बनेगा यानी कि दस रुपये का लेवल अगर यह कंपनी तोड़ता है तो फिर बारह रुपये का टारगेट बहुत ही आसानी से आपको इस शेयर में देखने को मिल जाएगा। तो इस शेयर को आप होल्ड कर सकते हैं और अभी भी बहुत ज़्यादा वीकनेस नहीं है, क्योंकि आप देखेंगे ये अपने पचास के आरएसआई के ऊपर चल रहा है, तो ये भी कहीं ना कहीं एक स्ट्रांगनेस देता है कंपनी को। अगर ये पचास के बिलो आ जाता है तो फिर इस शेयर में काफ़ी वीकनेस आपको देखने को मिलेगा और ये शेयर धीरे धीरे नीचे गिरने की कोशिश करने लगेगा। लेकिन जब तक पचास के ऊपर है तब तक आपको मेरे ख्याल से बने रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.